Hello students, we are going to start chapter number 8, third part, इस वीडियो का third part है यह, इस चैप्टर का, यहाँ पे देखिए इससे पहले दो वीडियो हम बना चुकी है, उसके अंदर हम इससे पहले का सारा portion discuss कर चुकी है, अभी हमें करना है discuss part of the cell, जिसे कि मैंने यहाँ पे एक cell draw कर दिया है, यह cell है, hand egg मैंने यहाँ आपर draw कर लिया है, सबसे जो बाहर वाला पार्ट है, इस पार्ट को हम क्या बोलते हैं, cell membrane, सबसे जो बाहर वाला पार्ट है, इसको क्या बोला जाएगा, cell membrane, इसको हम बोलते हैं, cytoplasm, क्या बोलते हैं इसको, cytoplasm, जो सबसे center में हमें circular जो हिस्सा नजरा रहा है, इसको हम क्या बोलते हैं, nucleus, क्या बोला जाएगा इसको, nucleus, तो हम बोल सकते हैं, कि जो cell है, plants के अंदर या animals के अंदर, उसके कितने पार्ट होते हैं, तीन पार्ट होते हैं, कौन-कौन से त तीन पार्ट के नाम है, देखिए, cytoplasm है, nucleus है, और cell membrane है, cell membrane का दूसरा ही नाम क्या है, plasma membrane, अब बात करेंगे, हम plasma membrane क्या काम करते हैं, cytoplasm का क्या काम है, nucleus का क्या काम है, cell membrane, जिसको हम plasma membrane भी बोलते हैं, वो क्या करती हैं, दो cells को, या जितने भी cells अबोड़े के अंदर, ए एक दूसरे को क्या करेगी एक दूसरे से अलग रखेगी इसके अलावा जो प्लाजम मेंब्रेन है वो कैसी होती है पोरस होती है मतलब उसके अंदर छोटे-छोटे होल्स होते है and allow the movement of substance और material बोथ inward और आउटवर्ड अगर सेल के अंदर किसी चीज की जरूरत है इस सेल के अंदर किसी चीज की जरूरत है तो प्लाजम मेंब्रेन क्या करेगी बाहर से उसको क्या कर देगी सेल की अंदर भेज देगी और जब सेल के बाहर उस चीज की जूरत है तो सेल से बाहर कर देगी उस चीज को तो यह सारा जो काम है यह कर रहाएगा कोन प्लाजमा मेंब्रेन और किस वज़े से कर पाते हैं क्योंकि उसका नेचर कैसा है पूरस है अब आगे आपको यही बताया गया है यहाँ पे एक cell की preparation की बारे में बात की गई है यहाँ पे कैसे हम cells बनाएंगे कैसे उसके components को observe in order to observe the basic component of cell take an onion bulb हमें क्या करना है एक प्याज ले लेना है उसके हमें cells के जो components है उसको हमें study करना है कौन-कौन से पार्ट है remove the dry pink covering जो dry pink covering है उसको हमें उतार देना है जो purple color की peel होती है you can easily separate these from the freshly white layer of the bulb with the help of four cell or even on hand यह जो आप अलग करोगे उस layer को उसको अपने हाथ की health से भी कर सकते हो और four cell मतले की चिम्टी होती है जो हम lab में use करते है बायो lab में ज़्यादा तर यूज की जाती है तो उसकी health से भी हम क्या कर सकते है इस peel को remove कर सकते है फिर हमें क्या करना है उस onion peel को हमें पानी के अंदर रख देना है और पानी के अंदर रखने के बाद उसको हमें कहां पर लएग चाहले के ऊपबर रखने के पाद हमें उसके अंदर क्याँ डालना है हमेंrict करना होता है सेल को अची तरह से अब्ज़र करने के लिए हमें डालना है methyl blue solution और methyl blue solution डालने के बाद हमें क्या कर देना है जहाँ पे हमने वो cell डालना है किसका cell? onion pulp का जो peel cell लिया था उसको हमें cover कर देना है cover slip के साथ फिर उसको हमें क्या करना है microscope के अंडर हमें observe करना है तो जब हमें cell को microscope के अंडर observe करेंगे तो हमें कुछ इस तरह का structure नजर आएगा तो यहाँ पर जो सबसे बाहर आपको नजर आएगा इसे माल यह एक onion cell है तो यहाँ पर जो सबसे center है इसमें क्या दिखा है हमें nucleus दिखा और इसके जो बाहर वाला nucleus के बाहर वाला इसको उसको क्या बोलते हैं जो plants के अंदर क्या होती है cell membrane तो होगी होगी इसके लावा एक अलग से membrane होती है जिसको हम क्या बोलते है cell both the central dense round body in the center is called nucleus nucleus को जैसे आप देख पा रहे है यह जो round color की जो body है cell के अंदर center के अंदर इसको हम क्या बोलते है nucleus बोलते है nucleus के बाहर जो जैली-like structure है यह पूरा इस पूरे हिस्से को हम क्या बोलेंगे cytoplasm जैसे यह दिखा दिया गया है cytoplasm तो कैसा होगा यह jelly-like structure between the nucleus and the cell membrane जो jelly-like structure है किसके बीच में है cell membrane और nucleus के बीच में और हिस्से का नाम क्या है इसका cytoplasm I want to know why plant cells need cell wall यहाँ पर जो बूजो है उसके मायन में question आया कि जो plant cells होते है उनके बाहर जो एक extra layer है जिसको हम cell wall बोलते है वो क्यों present होती है वो क्यों present होती है उसका क्या reason है देखो plants को तो क्या है बारिश हो, गर्मी हो, सर्दी हो कुछ भी हो, इनको बाहर रहना है यह तो हमारे के तरह घरों के अंदर नहीं आ सकते है सर्दी गर्मी से बचने के लिए यह कपड़े पहनते है तो इनको थोड़े ज़्यादा protection की जूर्थ होती है तो इसके लिए इनकी body के जो बाहर cell के बाहर जो covering है वो एक extra covering बन जाती है जिसका नाम क्या है cell wall क्या नाम है extra covering का cell wall तो देखी क्या function है cell wall the membrane gives shape to the cell cell membrane तो क्या करेगी shell को shape देगी लेकिन जो एक additional membrane है जिसका नाम cell wall है वो क्या करेगी एक extra protection provide करवाएगी किसको? plants को plant need against protection variation in temperature high wind speed atmospheric moisture plant को कहा कहा से protection की जुरूरत है temperature change कभी गर्मी हो गई है कभी सर्दी हो गई है high wind speed ज़्यादा तेज हवाई चलती है तब plant को protection की जुरूरत है atmospheric moisture atmosphere के अंदर moisture जादा है तो भी plant को किस त्रीज की जुरूरत है protection की जुरूरत है क्यों? they are exposed to these variations because they can't move वो हर टाइम इस तरह की variations को क्यों जेलते है क्योंकि उनकी बोड़ी के अंदर movement नहीं होती जैसे कि हमारे बोड़ी के अंदर होती है cells can be observed in the leaf field of Tradentia, Elodia and Rio ये example दिये गई है leaves के जहाँ पे आप cells को observe कर सकते हो जैसे कि हमने onion cells के किये है onion पील के उसी तरह हम इन plants के leaves को लेके भी cell को observe कर सकते है पहेली आस बूजो if he can also observe animal cell पहेली ने किस से पूछा है? बूजो से पूछा है हमने plant cell के बारे में तो पढ़ लिया क्या हम animal cell के बारे में भी पढ़े या animal cell क्या है या कोई animal cell बूजो ने या पहेली ने observe किया है क्या तो यहाँ पे जो activity बताए गई है इस activity के अंदर बताए गया है आपको कि हमें जो हमारे चिक है जो हमारे गाल है उसके अंदर से हमें थोड़ा सा scrap करना है microscope के अंदर observe करेंगे तो हमें कुछ इस तरह का structure नजराएगा यह किसका structure है हमारे चिक cell का तो यहाँ पे भी देखिए एक cell ये हो गया एक cell ये हो गया तो टोटल कितने cells नजरा रहे हैं यहाँ पे 5 तो सबसे बाहर वाली layer क्या है cell membrane है उसके बाद जो central round आपको नजरा रहा यह nucleus है और nucleus और cell membrane के बीच की जो jelly-like structure है उसको हम क्या बोलते है cytoplasm है किसका डाइगराम है human cheek cells का next अब है cytoplasm cytoplasm हम बात कर चुके है jelly-like structure है और इसके अंदर क्या present होते है cytoplasm के अंदर cell organelles इसके आप रेजन्ट होते है cytoplasm के अंदर cell के organelles बदर cell के part है वो कौन-कौन से है mitochondria है गोलगी body है ribosomes है lysosomes है rough endoplasmic reticulum है इसके बारे में जो cytoplasm के बारे में जो detail में इन cell organelles के बारे में है वो आप करेंगे 9th class के अंदर क्योंकि 9th class के अंदर भी आपका एक chapter है the fundamental unit of life वहाँ पर detail में पढ़ना है आपको यहाँ पर simple आपको बस नाम याद रखने है mitochondria है cell organelles गोलगी body है ribosomes है lysosomes है next देखिए उसके बारे आपका nucleus तो nucleus भी क्या है एक important component है living cell का और यह कैसा shape होता है इसका spherical shape और कहाँ पर locate होता है यह cell के center के अंदर जैसे कि भी मैंने diagram के अंदर देखा यहाँ पर यह क्या है nucleus कैसे shape है इसके spherical shape nucleus के बाहर भी एक layer होती है जिसको हूँ क्या बोलते है nuclear membrane और nuclear membrane का क्या है अगर cytoplasm से कोई चीज cell के nucleus के अंदर भेजनी है यह nucleus से कोई चीज बाहर cytoplasm के अंदर भेजनी है तो यह काम करवाएगा कोन वहाँ पर nuclear membrane यह सेल के बाहर की membrane को cell membrane बोलते हैं उसी तरह nucleus के बाहर की layer को membrane को हम क्या बोलते है nuclear membrane with the help of microscope of higher magnification we can also see a similar spherical body in the nucleus this is called the nucleus अब उसके बाद इनोंने बोला है इतना तो अगर हम simple microscope से देखते हैं तो यह structure हमें नजरा जाएगा लेकिन अगर हम high power microscope के साथ observe करेंगे high magnification के साथ observation करेंगे तो वहाँ पर nucleus है जैसे cell है यह nucleus है nucleus के अंदर भी एक क्या नजराता spherical body नजराती है nucleus के अंदर भी एक sphere shape की body नजराएगी और इस spherical body को हम क्या बोलते है nucleolus इसके अलावा nucleus के अंदर क्या नजराएगे thread like structure अभी देखें यहाँ पे मैं आपको nucleus का diagram हम draw करके दिखाती हूँ कि nucleus के अंदर क्या क्या नजराएगी यह nucleus है यह पूरा हमने cell draw कर लिया तो nucleus के अंदर क्या होगा एक तो होगा nucleus यह लिखा हुआ यहाँ पे और कुछ यहाँ पे होते है thread like structure ऐसे धागे like structure हमें नजराते हैं पे एक जालसा नजराता है हमें और इन thread like structures को हम क्या बोलते हैं chromosome क्या बोलते हैं chromosome और chromosome के ओपर जैसे मैंने यहाँ पर draw कर दिया यह chromosome का structure है chromosome के ओपर लाई करती है genes chromosome के ओपर क्या लाई करती है genes लाई करती है और chromosome कर्jeautosomes की जो genes है उनका काम क्या है जो भी हमारे पेरेंट्स के जो 터 consecutive है उसको किसके अंदर पहुंचाना उनके बच्चों के सु vivir है कि हम बोलते है कि यह तो अपने दादा पर गया है दादी पर गया है यह यह अपने Woah परका की डिक्टो कोपी है, यह किस वजए से? यह जीन्स की वजए से, क्योंकि जो फादर के जीन्स है, वो किस के अंदर आ गए है? बच्चे के अंदर आ गए है, तो यह क्या है? genes are the inheritance unit of the characters from parents to their offspring offspring का मतलब their baby chromosomes can be seen only when the cell divide जो chromosomes हैं वो हमें कब नजराएंगे जब हमारे cells का क्या होगा division होगा तब ही cells के अंदर हमें क्या नजराते हैं chromosomes उसके बाद next देखिए यहाँ पर genes की बाद बताए गई है genes मैंने बता दिया था आपको जैसे की हमारे parents से जो character हमारे अंदर आते हैं वो किस की ज़े से आते हैं genes की ज़े से आते हैं जैसे की मालिया curly hair है mother के और बच्चे के भी curly hair हो गई है तो कौन सी genes आ गई है curly hairs की genes आ गई है कहां से कहां mother से उसके बच्चे के अंदर या फिर eyes का color है जैसे brown color है father का और बच्चे का भी जो eyes का color है brown आ गया है तो genes कहां से आई है father से उसके बच्चे के अंदर तो हम बोल सकते हैं nucleus का काम क्या है in addition to its role in the inheritance act as control center of the activities of the cell cell के अंदर जितनी भी activities होती है जो भी cell के काम है उन सभी को control कौन करता है nucleus कंट्रोल करता है तो जो भी एक तरह से control center कोन है हमारे cell का वो है nucleus the entire content of a living cell is called protoplasm जो भी living content है हमारे cell के अंदर उसको हम क्या बोलते है protoplasm जैसे कि देखे ये cell है ये nucleus है cytoplasm और nucleus को इकठा हम क्या बोल देंगे इसके content को protoplasm क्या बोल देंगे cytoplasm plus nucleus कोई कठा क्या बोल दिया जाएगा protoplasm पहली wants to know if the structure of nucleus is same in the cell of the plant, animals and bacteria पहली यहाँ से question करती है कि जो structure होता है nucleus का plants के अंदर animals के अंदर और bacteria के अंदर क्या ये nucleus का structure same है या फिर नहीं है तो ये देखे यहाँ पे यहाँ पे अभी हम terms करेंगे prokaryotes की, eukaryotes की जिससे आपको इस question cancer मिल जाएगा तेखें, जो nucleus होते है bacterial cells के अंदर वो well organized नहीं होते जैसे कि multi-celler organism होते है तो इसलिए हम बोल सकते है कि जो nucleus का जो structure है वो किसके अंदर, bacteria के अंदर और जो दूसरे हमारे living organism है उनके अंदर एक जैसा नहीं है तो यहाँ पे कितने तरह कि हमारे cells है एक तो है आपका prokaryotic cell और दूसरा है आपका eukaryotic cell prokaryotic cell किसको बोलते है जैसे मैंने यहाँ पे एक cell draw कर दिया इसके इंदर जो nucleus है well defined nucleus है हर एक part को आप अच्छे से explain कर सकते हो कि यह nucleus का nucleus है यह nucleus के chromosomes है यह nucleus के genes है तो यहाँ पे हर part को आप किया कर सकते है अच्छी तरह से आप define कर सकते हो बता सकते हो उनके बारे में लेकिन मैंने एक दूसरा structure यहाँ पे draw कर दिया यहाँ पर पता ही नीचल रहा है, nucleus कहाँ पर है, cytoplasm वाला हिस्सा कहाँ पर है, तो इन तरह की cells को हम क्या बोलते हैं, pro-carious, जिसके अंदर nucleus reason क्या हो, well-defined ना हो, हम कैसे organism है, we are eukaryotic organism, हमारे cells कैसे है, eukaryotic है, हम अपने cells के nucleus के हर हिस्से को अच्छी तरह से explain कर सकते हैं, लेक के अंदर क्या होता है, जो भी उनका जो cell का, जो nuclear reason है, वो well-defined नहीं होता, इसलिए उसको हम क्या बोलते है, bacterias are pro-carious cells, bacteria कैसे cells है, pro-carious cells है, इसके बाद जो next है आपका, वो करेंगे हम next video के अंदर,